इंद्र महराज बिचार करने लगे अगर बिर्जा भार को अबर कर लेता है तो बिर्जा भार और चौधोत्तिरिया प्रित्वी लोग से कभी वापस नहीं लोट पाएंगे दोस्तों आपको तो पता होगा बिर्जा भार और चोधोत तिरिया इंदर लोग की देव और परिया थी तब इंदर महराज ने बिर्जा भार से लिया मोहनी बासुरी बजाने लगे मोहनी बासुरी की आवाज सुनकर चोधोत तिरिया इंदराशन पहुच गई बिर्जाभार जब निंद से जगा तब उसे कोई दिखाई नहीं दिया बिर्जाभार सारे महल में अपनी तिरिया को खोजने लगा सारे महल खोज लिया उसे कोई नहीं मिला तब उसने अपने गुरू का ध्यान लगाया तब गुरु ने बिर्जाभार को सारी बात बताई बिर्जाभार गुरु से बोला कैसे मेरी तिरिया मेरे पास आये इसका उपाय बताएं तब गुरु बोले तुम्हारे पास अगनी का तेगा है उसे हुक्म दो की ओ तुम्हारी मोहनी बासुरी इंदर से छीन कर ले आये बि जाने लगा मोहनी बांसुरी की आवाज सुनकर सारी तिरिया दच्छिन सहर अपने महल में पहुच गई जाने लगा में पहुच गई मोहनी बांसुरी आवाज ओ रमहो कैसे मिली अगनी के तेगवरे के चौदा हो परिया मोर अब कैसे आई हैं हो अब कैसे आई हैं हो हो रामहो करोय बर्चव अनू पाय नुरेके चाले तो गईली रामा चौदा हो मिरतु लोक वाहो हो चौदा हो मिरतु लोक वाहो हो रामहो कौवरे ब्रीजा भर के पाय नुरेके जब कुवर करीली है भोग वापिला सवाहो भोग वापिला सवाहो हो रामहो होई जाई आई लकटिन नुरेके अस जी जाने इंद्रे सोची निजमन वाहो हो रामहो सोची करर चले उपाय नुरेके हो रामहो हो रामखन रामहो मत रामहो लाल परी के इंद्रे ली है ले बुलाई के हो ली है ले बुलाई के हो ओ रमा हो कहे लग ले खुब समुझाई के रेके लेई के समाज आपन जाहूं मिर्तु लोक वाहो जाहूं मिर्तु लोक वाहो ओ रमा हो कुवर बीजा भर के पास अनुरे के